हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज बनाएँगे ककोरे की सब्जी, या आप इसे मीठा करेला भी बोल सकते हैं। ये इस तरह के होते हैं दिखने में। ये दो प्रकार के होते हैं, एक छोटे साइज़ के और एक बड़े। ये छोटे वाले हैं, ये बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो इनको इस तरीके से काटना है। ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इनमें प्रोटीन और कैल्शियम बहुत होता है। इस सब्जी को आप रोटी, पराठा या चावल के साथ भी खा सकते हैं। सारी सब्जी को मैंने काट दिया है। अब हम सब्जी को फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैं दो तीन बड़े चम्मच कढ़ाई में तेल गरम करूँगी। तेल गरम होने के बाद हम इस सब्जी को इसमें फ्राई करेंगे। सब्जी को हम तेल में दो तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इस तरह से भी ये सब्जी बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत जल्दी भी बन जाती है। अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको मैं निकाल दूँगी। उसके बाद हम सब्जी बनाना शुरू करेंगे। इस तरीके से आप ये सब्जी बनाइए, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। जो तेल बचा हुआ है उसमें थोड़ा सा और डाल दूँगी। उसके बाद इसमें एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे और उसके बाद इसमें एक प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ। अब प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें डालना है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, जिसे मैंने पीसा हुआ है। अदरक लहसुन को भी प्याज के साथ अच्छे से थोड़ी देर फ्राई होने देंगे। अब इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को मैंने बारीक काटा हुआ है। प्याज के साथ टमाटर को थोड़ी देर पकने देंगे। नमक डालना है स्वाद के अनुसार। उसके बाद एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। अब सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। मसाला ड्राई लग रहा है इसलिए थोड़ा सा मैं पानी डालूँगी और उसे थोड़ी देर पकने देंगे। मसाला अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसमें हमने जो ककोले की सब्जी को फ्राई करके रखा हुआ है उसे डाल देंगे। सारे मसाले को सब्जी के साथ मिला देंगे। ये सब्जी बहुत ही जल्दी बन जाती है। अब इसे हम धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। ढक के पकाना है। दो तीन मिनट हो गए हैं, मैंने ढक्कन खोल दिया है। चेक करेंगे, सब्जी अच्छे से पक गई है। अब इसे मैं एक कटोरी में निकालूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल।